वेल्कम फ्रेंद्स, वेल्कम तो माई चैनल टेक्नमोन, दोस्तों मेरे चैनल में आप लोग कस्वागत है और मैं दोबरा आया हूँ, और एक अन्बोक्सिंग वीडियो लेकर, यह एक बेबी टीजर का भी अन्बोक्सिंग वीडियो है, इसको मैंने फ्लिपकर से पर्चेस कि अन्बोक्सिंग करूंगा, दोस्तों देखिए टीजर का क्वालिटी कैसे है, क्योंकि मेरे बेबी का दान्थ निकल रहा है, और 7 मंद का है, और तो बहुत ही प्रॉब्लम में है, इसे देख के मैं इस चैसको बाट्चेस किया हूँ, तो देख के वो थोड़ा आराम बहुत करें, तो इसके लिए मैंने इसको देखता हूँ, क्या निकलता है, तो दोस्तों जब तक मैं इसको अन्बोक्सिंग करता हूँ, प्लीज मेरे चैनल को सब्स्क्राइब कर दीजिए, और जो घंटी बटन है उसे भी दबा दीजिए, इससे क्या होगा, ऐसा ही वीडियो मैं दोबरा जब भी अफलोट करूंगा, तो उसका नोटिफिकेसन तुरंट आपको चला जाएगा, तो देखिए, दोस्तों मैं इसको ओपन करता हूँ, और मैं इसको जब आया था, मैं सावुन की पानी से इसको सेनिटाइज किया हूँ, और उसके बादी मैं यहाँ पर ओपन कर रहा हूँ, तो यह है, टीतर, क्वालिटी काफी अच्छा है, और यह BPFD है, आपकी यारी देख सकते हो, इजी ग्रीब, और नोन टॉक्सिक है, और 4M प्लास, मैं बलग की चार महिने से बड़ा बच्चे के लिए है, और मेरे बच्चे तो अभी 7 महिने की है, तो इसके लिए उसके लिए यह चीज परफेक्ट है, और यह Love Lab Company का है, और क्या कुछ है, नोन टॉक्सिक, नोन टॉक्सिक है, सब सिलिकॉन, प्योर वाटर फिल्ड, टीजर, बेवी गम, स्मूद राउंडेड एजस, BPFD, इजी टू ग्रीप, सेफ, और अडरलेस, याने की कोई बद करना नहीं है, सिर्फ गर्म पानी में इसको 5 से लेकर 10 मिनिट्स तक भीगो के रखना है, और उसके बाद आप चाहे तो आप क्या कर सकोगे, उसके बाद आप चाहो तो इसको रेफ्रिजरेटर में आपको ठंडी भी कर सकोगे, तो इसका MRP है, आप देख सकते हो, 159 रुप मेरे चैनल को प्रीज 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 सब्सक्राइब जरूर कर दे, तो दोस्तो तो यह है टीथर पर इसका जो क्वालिटी है, तो दोस्तो यह है टीथर पर इसका क्वालिटी काफी बढ़िया है, और यह पूरी तरह सिलिकॉन से बनाया हुआ है, और इसकी अंदर बे तो इसके लिए आपको परेशनी होने की कोई जरूरत नहीं कि बच्चे अगर इसको चुई करेगा तो उसको टूटने की भी कोई डर नहीं वाटर लिकेज भी कोई प्रब्लम नहीं तो इसका क्वालिटी काफी बढ़िया है और I am happy with this purchase और इसको फिंगर बच्चे की जो फिंगर डालने के लिए भी यहां पर एक छेत किया गया है तो इससे काफी बढ़िया experience हो जाता है और यहां पर आप देख सकते हो कुछ दने-दने की तरह बनाया गया है इससे बच्चे की जो दात में पकर बनने के लिए बहुत आसनी होगा तो थेंक यू थेंक्स पर वाचिंग माई वीडियो प्लीज मेले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और इस चीज़ का अगर आपको चाहिए आपके बेबी के लिए तो उसका बाइंग लिंक मैं वीडियो डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा उसमें से आप वे नाइस डे थेंक यू